Good afternoon students, how are you all? I hope you are doing in grades. आप क्लासेस रेगुलर कर रहे हो, पढ़ रहे हो। अब थोड़ा सा ही पोर्शन बचा है क्लास ट्वेल्थ चैप्टर 4 का, and we will be covering it very soon. फिर बहुत सारे डिस्कशन होंगे, बहुत सारे क्वेश्चंस होंगे आपसे, और I hope आप उसमें बेटर करोगे। रेगुलर आप वीडियो देखिए, रेगुलर उसकी आप तैयारी करिए। Let us start today class. आज हम बात करेंगे रिप्रोडक्टिव हेल्थ के नेक्स्ट टॉपिक की, infertility, IVF, GIFT, ICSI and AI की। बिफोर we start lecture, इससे पहले आपने पढ़ा है कि कौन-कौन से प्रिवेंशन है जो कि गवर्नमेंट्स ने यूज किया उस रिप्रोडक्टिव हेल्थ को कंट्रोल करने के लिए। बहुत सारे आपने कंट्रासेप्टिव डिवाइसेस के बारे में पढ़ा, मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी के बारे में और सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज़ के बारे में आपने स्टडी किया। इन दिस वीडियो <clears throat> हम बात करेंगे इनफर्टिलिटी के बारे में। यह टॉपिक आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत सा इम्पोर्टेंट है। बहुत सारे क्वेश्चंस आपके सीबीएसई के एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इनफर्टिलिटी की। तो इनफर्टिलिटी जानने से पहले हमको जानना होगा कि फर्टिलिटी क्या होती है। तो फर्टिलिटी मीन्स जो भी आपके मेल्स हैं या फीमेल्स हैं, have the ability to produce sperms and ova, जिनके पास आपकी एबिलिटी होगी स्पर्म्स और ओवा के प्रोडक्शन की, तो ऐसे इंडिविजुअल्स को हम बोलेंगे कि that is a fertile man या फर्टाइल वुमेन या फर्टाइल फीमेल। इनफर्टिलिटी में क्या होता है कि ओवम और स्पर्म का प्रोडक्शन नहीं होता है। अगर ओवम और स्पर्म का प्रोडक्शन होता भी है तो फर्टिलाइजेशन नहीं होगा, और अगर फर्टिलाइज्ड होंगे भी तो इम्प्लांट्स नहीं होंगे, और अगर इम्प्लांट्स नहीं होंगी तो that womens not produce the childs and that condition it becomes infertility. कौन कौन से फैक्टर्स हैं जो कि इन्फ्लुएंस करते हैं आपकी इनफर्टिलिटी को? तो आपके कंजेंशियल या बहुत पुरानी बीमारियां हैं, या कुछ आपके हार्मोनल डिसऑर्डर्स हैं, आपकी जो लाइफ स्टाइल है, जो भी आपके इन्वायरमेंटल हेजार्ड्स हैं, पोल्यूशंस हैं, साइकोलॉजिकल हेजार्ड्स हैं, और बहुत सारे आपके जो भी सेक्सुअल ट्रांसमिटेड इन्फेक्शंस हैं, ये सारे पॉइंट्स आपके इनफर्टिलिटी को इन्फ्लुएंस करते हैं। अगर हम भारत में देखें, often the female is blamed for the couple being childless. जो भी कपुल चाइल्डलेस है तो अधिकतर भारत में क्या होता है कि फीमेल को ही ब्लेम किया जाता है। But more often than not the problem lies in the male partner. Problem जो है आपकी मेल पार्टनर से भी अराइज हो सकती है। तो स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर यूनिट्स, जो भी आपकी इनफर्टिलिटी क्लिनिक्स हैं, वह हेल्प करती हैं डायग्नोसिस में और प्रॉपर ट्रीटमेंट करके इस डिसऑर्डर्स को वह समाप्त करती हैं, और जो भी इनफर्टिल कपुल्स हैं उनके पास चिल्ड्रन होने की संभावना प्रोड्यूस कराती हैं, बनाती हैं।
However, where such correction are not possible, the couple could be assisted to have children through certain special technique. जहाँ पर यह संभव नहीं है तो वहाँ पर कुछ स्पेशल टेक्निक्स यूज करते हैं and that techniques are known as A R T, assisted reproductive technology. In technology का यूज करके जो भी इनफर्टाइल्स कपल्स हैं वो आपके चाइल्ड्स का फॉर्मेशन कर सकते हैं। तो वन बाय वन हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहला आपका है कि IVF, in vitro fertilization. In vitro मतलब outside the body, inside the body नहीं, आउटसाइड द बॉडी यानी लैब कंडीशन में हम स्पर्म्स और ओवा का फ्यूजन कराएं, फर्टिलाइजेशन कराएं, देन फिर उसको फीमेल्स की बॉडी में ट्रांसफ़र करें। IVF that is the test tube baby programs, जहां पर हम फर्टिलाइजेशन करेंगे आउटसाइड द बॉडी और फिर एम्ब्रियो को हम फीमेल में ट्रांसफ़र करते हैं। अब इस प्रोसेस में होता क्या है, जनरली जो फीमेल्स होंगी उनको हम हार्मोन्स प्रोवाइड करेंगे और हार्मोन्स प्रोड्यूस करेंगे तो आपके बहुत सारे एग्स का फॉर्मेशन होगा और वह प्रोसेस कहलाता है आपका सुपर ओव्यूलेशन। देन एग को हम कलेक्ट करते हैं और स्पर्म को कलेक्ट करते हैं, जो भी डोनर्स मेल होंगे या जो भी डोनर फीमेल्स होंगे, और फिर उस मेल और फीमेल जो भी को हम गैमेट्स को फ्यूज कराएंगे। फ्यूज कराने के बाद फिर आपका जाइगोट का फॉर्मेशन होगा। फिर उस जाइगोट को फिर हम इंक्यूबेट कर सकते हैं, फॉर फ्यूचर जनरेशन में हम उसका फिर यूज कर सकते हैं, या उस जाइगोट को फिर फर्दर हम फीमेल के यूटेरस में ट्रांसफ़र कर देंगे जहां पर इम्प्लांटेशन होगा और आपकी प्रेगनेंसी जो होगी आपकी कंटिन्यू होगी। बेसिकली अगर देखें तो आईवीएफ भी जो होते हैं आपके अलग-अलग प्रकार के होते हैं। उसमें आपका एक है जेड आई एफ टी, जिसको हम बोलते हैं जाइगोट इंट्राफेलोपियन ट्रांसफ़र। जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है कि जो भी जाइगोट है या एम्ब्रियो है जिसमें एट सेल स्टेज हो, यानी जाइगोट जब डिवाइड करता है क्लीवेज होगा तो two four eight sixteen cell बनेंगे और उसको हम बोलते हैं ब्लास्टोमियर, और फिर वह आपका ट्रांसफ़र होगा आपका फेलोपियन ट्यूब में। दूसरा आपका होता है आईयूटी, जिसका हम बोलते हैं इंट्रा यूटेराइन ट्रांसफ़र, और वह आपके एम्ब्रियो ट्रांसफ़र होते हैं थर्टी टू सेल स्टेज में फीमेल के यूटेरस में, और वह प्रोसेस कहलाता है आपका आईयूटी। तो आपके यहाँ पर दो तरह के होंगे आपके, एक तो होगा आपका जेड आई एफ टी और दूसरा आपका होता है IUT. Let us discuss in this slides. We see the diagram of female reproductive tract. IVF में जनरली होता क्या है, तो सबसे पहले हम वोमेन को हार्मोन्स देते हैं, हार्मोन देते हैं ताकि वह ज़्यादा से ज़्यादा आपका एग का प्रोडक्शन कर सके। अब देखेंगे कि ओवरी में आपका मल्टीपल्स एग का फॉर्मेशन होगा और फिर उस मल्टीपल एग को फिर हम ओवरी से लेंगे और लेने के बाद लैब कंडीशन में हम कल्चर ट्यूब में जो भी फीमेल डोनर की एग है और जो मेल डोनर का स्पर्म्स है उन दोनों को हम फ्यूज कराते हैं और फ्यूज कराने के बाद फिर आपका जाइगोट का फॉर्मेशन होता है। देन उस फर्टिलाइज्ड एग को या एम्ब्रियो को हम इंक्यूबेटर में प्लेस करते हैं फॉर 48 आवर्स, 48 घंटे के लिए। देन उसके बाद उस एम्ब्रियो को फिर हम इम्प्लांट करते हैं फीमेल के यूटेरस में, जहाँ पर फिर इम्प्लांटेशन होगा और चाइल्ड का फॉर्मेशन होता है। तो यह प्रोसेस है आपका टोटल आईवीएफ का। क्लियरली समझ में आया होगा आपका। सबसे पहले हम क्या करेंगे कि हार्मोन इंजेक्ट कराएंगे फीमेल की बॉडी में ताकि ज़्यादा से ज़्यादा आपका एग का प्रोडक्शन हो। फिर उस एग को और जो भी आपका मेल डोनर स्पर्म्स है उसको हम टेस्ट ट्यूब में फ्यू फ्यूज कराएंगे तो वहाँ पर आपका फर्टिलाइजेशन होगा और उसके बाद फिर उस फर्टिलाइज्ड एग को फिर हम 48 आवर्स के लिए इंक्यूबेट कर देंगे। देन उसके बाद फिर हम उसको फीमेल के यूटेरस में ट्रांसफ़र कर देते हैं। तो that is overall the process of in vitro fertilization. इसमें क्या होगा कि इसका क्या सिग्निफिकेंस है, तो सिग्निफिकेंस यह है, तो सबसे बड़ा सिग्निफिकेंस है कि भी जो भी फर्टिलाइज्ड एग है उसको हम फ्रोजन कर सकते हैं, मतलब उनको फ्यूचर में भी हम यूज कर सकते हैं। जो भी मैंस जिनमें लो स्पर्म्स काउंट है उनके लिए भी ये आपका एक तरह से इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है और इस मेथड के द्वारा वह आपके फर्टाइल हो सकते हैं। नाउ सेकेंड है आपका G I F T, gamete intrafallopian transfer. Gamete intrafallopian transfer में क्या होता है कि जो भी डोनर है उससे ओवम को हम कलेक्ट करते हैं और ओवम को फिर हम ट्रांसफ़र करते हैं फीमेल में, who can not produce ovum but provide suitable environment for fertilization. बहुत सारे केस में ऐसा होता है कि फीमेल जो होते हैं ओवा का फॉर्मेशन कर सकते हैं लेकिन उनकी बॉडी में सुटेबल इन्वायरमेंटल कंडीशन नहीं होता है, या सुटेबल इन्वायरमेंटल कंडीशन होता है तो ओवा का फॉर्मेशन नहीं कर पाते हैं। देन उस केस में हम जी I F T का यूज करते हैं। तो इसमें स्पर्म्स और ओवा को वॉश करते हैं, उसका फिर उसको ट्रांसफ़र करते हैं एम्पुला में फेलोपियन ट्यूब्स के with the help of laparoscope, जहां पर आपका फर्टिलाइजेशन होता है और आपका क्लीवेज होता है। यह तब यूजफुल होता है कब, when fimbriae fail to capture ovum, जब फीमेल्स जो होती हैं आपकी ओवम कैप्चर नहीं कर पाते हैं तो वहाँ पर आपका स्पर्म्स या एंटीबॉडी जो होती है आपके सर्वाइकल सिक्रेशन में हम इंट्रोड्यूस करते हैं। तो ये होता है आपका G I F T. Third method है आपका इंट्रासाइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन, जिसको हम बोलते हैं आई सी एस आई। इसमें भी बहुत सिंपल प्रोसेस है। इसमें भी स्पर्म्स को डायरेक्टली हम ओवम में इंजेक्ट कराते हैं कल्चर मीडियम में, तो जाइगोट आपका बनेगा। फिर उस जाइगोट को फिर हम ट्रांसफ़र करते हैं फेलोपियन ट्यूब में। इसको अगर हम देखें डायग्राम में तो यहाँ पर जो माइक्रोपिपेट्स हैं उससे हम लगभग 60 माइक्रोन का माइक्रोपिपेट होगा, उसमें हम गैमेट्स एक को लेते हैं।
दूसरे स्टेप में क्या आता है कि हम एक सिंगल स्पर्म को लेते हैं जो कि हेल्दी स्पर्म होगा, लगभग उसका जो पीपेट हम यूज करेंगे लगभग वो सेवन माइक्रोन वाइड्स होता है। देन उसको हम डायरेक्टली इंजेक्ट कर देते हैं ओवम में, जहाँ पर उसका मेल न्यूक्लियस और फीमेल न्यूक्लियस का फ्यूजन होता है और आपका फिर जाइगोट का फॉर्मेशन होता है। तो that is the process of I C S I. Next आपका आता है आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन। यह भी तब यूजफुल है जहां पर male partner unable to produce inseminate the female, या जिसमें स्पर्म काउंट बहुत ही कम होता है या जिसमें लो क्वालिटी के आपके स्पर्म्स होते हैं, ऐसे केस में आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन का यूज किया जाता है। इसमें क्या होता है कि जो भी मेल पार्टनर्स होंगे उनके सीमेन को कलेक्ट करते हैं, कंसंट्रेट करते हैं, उसके बाद फीमेल के वेजाइना या यूटेरस में इंट्रोड्यूस कराते हैं और वह प्रोसेस आपका कराता है इंट्रा यूटेराइन इंसेमिनेशन। तो that is the overall process of Infertility methods to control. Now what is the drawback? तो ड्रॉबैक क्या है कि these techniques are not possible when female with damage uterine wall. जिस फीमेल की यूटेराइन वॉल डैमेज होगी उस केस में ये आपका टेक्निक पॉसिबल नहीं है। इसमें क्या होगा, बेसिकली बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव होता है, बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव इंस्ट्रूमेंट यूज होते हैं, तो बहुत कम ही सेंटर पे ये मौजूद होता है और कुछ ही पीपुल्स जो होते हैं इसका आप लाभ उठा पाते हैं, सारे पीपुल्स इसका लाभ उठा नहीं पाते हैं। इसके अलावा बहुत सारे आपके एथिकल, इमोशनल, धार्मिक जो भी मोरल इशू होते हैं सो समाज में, वह सारे पॉइंट्स आपके इसके ड्राबैक होते हैं। तो that is the overall drawback of infertility methods जो भी आपने पढ़ा, I V F, J F T, Z I F T, I U T, I U I, A I and so on. Okay, I hope आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। Thank you.